Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं दूसरा एपिसोड एक्सप्लेन करने वाली हूँ THE LAST OF US का और पहला वाला एपिसोड मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है, उसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगी, तो आप चाहो तो उसको भी पहले देख लेना। और इस वाले एपिसोड का नाम है INFECTED। हमारे इस एपिसोड की शुरुआत होती है हमको साल 2003 का दिखाते हुए और यहाँ पे हमको मालूम चलता है कि जो वायरस है बेसिकली कॉर्डिसेप्स नाम का, उसका आउटब्रेक कैसे शुरू हुआ था। बेसिकली जो आटा और ग्रेन्स का जो फैक्ट्री हुआ करता था वहां से इन सारी चीजों की शुरुआत हुई थी। और ये जो फैक्ट्री था वो बेसिकली जकार्ता में था जो इंडोनेशिया में आता है। अब यहाँ पे हमें वहाँ के लोकल अथॉरिटीज को दिखाया जाता है जो यहाँ बोलते हैं कि उन्हें बॉडी को एग्जामिन करना है उस भी किसी इंसान की जो ऑलरेडी INFECTED होके मारा गया है। और हमको यहाँ पे मायोलॉजिस्ट को एक दिखाया जाता है जिसका नाम होता है रत्ना, वो यहाँ पे बॉडी को एग्जामिन करने आती है और जब वो बॉडी को एग्जामिन कर रही होती है तब उसको ऐसी चीजें मालूम चलती हैं जिसको देख के वो बहुत ही ज्यादा घबरा जाती है। उसको यहाँ मालूम चलता है कि ये जो फंगस है वो बेसिकली सिर्फ और सिर्फ एनिमल्स को ही आज तक अफेक्ट करा है, मगर अब हालात देख के ऐसा लग रहा है कि इंसानों में भी उसका अफेक्ट आने लगा है। अब यहाँ पे वो समझ जाती है कि चाहे कुछ भी हो जाए ग्लोबल लेवल पे जो ह्यूमन पॉपुलेशन है उसको परमानेंट इस चीज से डेंजर हो गया है। तो वो यहाँ पे मिलिट्री से बोलती है कि वो पूरे सिटी को बॉम्ब के इस्तेमाल से उड़ा दे, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग यही एक ऑप्शन रह गया है जिससे कि इस इन्फेक्शन को, इस फंगस को बढ़ने से रोका जा सके। जिसके बाद हमारे इस एपिसोड की कहानी प्रेजेंट में शिफ्ट होती है और हमको यहाँ पे एली को दिखाया जाता है जो सो रही है एक खाली पड़े हुए बार्बर की दुकान में, और उसकी नींद खुलती है और उसकी नींद खुलते ही हम देख पाते हैं कि जूल और टेस वहाँ पे बैठे हुए हैं और उसको यहाँ पे उसकी सारी जो रिलेशंस है फायरफ्लाई के साथ उसके बारे में इंटरोगेट करने लगते हैं और साथ ही साथ उसका पहले क्या हिस्ट्री रहा है और क्या बैकग्राउंड रहा है उसके बारे में भी वो उससे पूछते हैं। एली यहाँ पे उनको बताती है कि एक फायरफ्लाई का रिसर्च सेंटर है और वो सेंटर जो है वो वेस्टर्न यूएस में पड़ता है और उसको वहां जाने की जरूरत है, क्योंकि उसका यहाँ मानना है कि उसकी जो इम्यूनिटी है अगर उस पर रिसर्च करा जाए तो यहाँ पे इस पूरी चीज का क्योर निकाला जा सकता है। जैसे ही इस कहानी को जोल सुनता है तो तुरंत ही वो इस चीज को मानने से मना कर देता है और बार-बार बोलने लगता है कि अब उन्हें और कहीं जाने की जरूरत नहीं है, वो तुरंत ही वापस क्वारंटीन वाले एरिया में जाएंगे। मगर दूसरी तरफ टेस को देख के लग रहा है कि वो चाहती है कि जो यहाँ पे उनको काम दिया गया है उसको वो पूरी तरीके से खत्म करे। अब यहाँ ना चाहते हुए भी जोल को बात माननी पड़ती है टेस की, मगर यहाँ पे साथ-साथ उसका जो एली की तरफ बिहेवियर है और उसको पूरा सिचुएशन जो पसंद नहीं आ रहा है वो हम उसके बिहेवियर पैटर्न और उसके फेशियल एक्सप्रेशन दोनों में देख सकते हैं क्लियरली। अब हमें यहाँ पे दिखाया जाता है बॉस्टन शहर का जो पूरी तरीके से खत्म हुआ हुआ है और ये तीनों उसके थ्रू निकल रहे होते हैं। तो हम यहाँ एली को देख पाते हैं कि वो सारी चीजों को देख के काफी ज्यादा अस्टाउंडेड लग रही है क्योंकि वो पहली बार क्वारंटीन जोन से बाहर आई है। मगर जल्दी हम देख पाते हैं कि उनका जो क्लियर कट रास्ता उनको लेना था वो शायद थोड़ा सा डेविएट होने वाला है।
और उनको यहाँ डिटोर लेना पड़ता है एक खाली पड़े हुए हिस्ट्री म्यूजियम में। म्यूजियम अंदर से काफी बुरे हालत में होता है, एक लाइट भी वहाँ नहीं होती और वहाँ पे काफी ज्यादा मॉइस्चर होता है और बहुत ही ज्यादा अंधेरा होता है और उन्हें वहाँ पे बहुत सारी चीजें ठीक से दिखाई भी नहीं दे रही होती अंधेरा होने की वजह से। और यही देख के एक जगह लग रही होती है जहाँ पे जो INFECTED लोग हैं वो मोस्ट लाइकली अपने आप को छुपाया हुआ हो सकता है उन्होंने। अब जब वो लोग म्यूजियम को देख रहे होते हैं टॉर्च का इस्तेमाल करके तो उन्हें वहाँ पे एक हाल ही फिलहाल फ्रेश बॉडी मरी हुई मतलब एक इंसान की बॉडी उन्हें मिलती है और थोड़ी ही दूरी पे उनको एक क्लिकर की आवाज आ रही होती है। क्लिकर बेसिकली वो लोग होते हैं जो इन्फेक्ट हो चुके होते हैं और वो इस फंगस के स्टेज थ्री में आ चुके होते हैं। क्लिकर का यहाँ पे प्रॉब्लम ये होता है कि उनका जो फंगस होता है वो पूरे उनके फेस पे ग्रो हो चुका होता है तो उन्हें कुछ दिख नहीं रहा होता, वो लोग ब्लाइंड हो जाते हैं, मगर उनका जो सुनने का ताकत है वो कहीं गुना ज्यादा बढ़ जाता है। तो वो यहाँ पे अपने प्रेस का शिकार जो बेसिकली करना होता है उन्हें वो सुनने की मदद से ही कर पाते हैं। और इसी चीज को करने की ताकत को हम लोग यहाँ पे एकोलोकेशन भी बोलते हैं, क्योंकि इसकी ही मदद से वो अपने एनवायरनमेंट को पूरी तरीके से सेंस कर पाते हैं। अब यहाँ पे तीनों बहुत ही ज्यादा शांत होके म्यूजियम के थ्रू जाने की कोशिश कर रहे होते हैं, मगर तब भी वहाँ पे दो क्लिकर्स आके उन पे हमला कर देते हैं। थोड़ी सी यहाँ पे सेल्फ डिफेंस और हाथापाई दोनों होती है और यहाँ हमें देख के लग रहा है कि जोल ने मैनेज कर लिया है दोनों क्लिकर को मार गिराना और मोर और लेस देख के लग रहा है कि वो लोग म्यूजियम से बाहर आ गए हैं और उनमें से किसी को एज सच कुछ ज्यादा चोट आई नहीं है। जब वो लोग बाहर आते हैं तो उन्हें थोड़ी दूरी पे दिख रहा होता है कि जो सेफ हाउस उन्हें जहाँ जाना है फायरफ्लाई वाले वो ज्यादा दूर है नहीं और उस चीज को देख के वो काफी ज्यादा रिलीफ लग रहे होते हैं। मगर जैसे ही वो लोग सेफ हाउस में पहुंचते हैं तो उनका जो पूरा मूड होता है वो बदल जाता है। उन्हें वहाँ पे फायरफ्लाई का कोई भी एक इंसान नहीं दिखता जो उन्हें वहाँ आके फ्रेंडली तरीके से ग्रीट करे, मगर वहाँ पे बहुत ही सारी डेड बॉडीज पड़ी हुई होती हैं और देख के लग रहा है कि वहाँ पे दो अलग ग्रुप्स में यहाँ पे लड़ाई हुई है। एक INFECTED वाला ग्रुप हो सकता है और दूसरा फायरफ्लाई वाला ग्रुप। अब यहाँ पे टेस को अभी भी जो पूरा सिचुएशन होता है उसको देख के वो बहुत ज्यादा परेशान तो है, मगर उसको गिव अप नहीं करना। और इसी मोमेंटम में आके वो फाइनली रिवील करती है कि म्यूजियम में जब वो लोग यहाँ क्लिकर से लड़ रहे थे तो उनमें से एक क्लिकर ने उसको कंधे पे काट लिया है और उसके पास बहुत ज्यादा समय अब नहीं बाकी है। हम यहाँ देख पाते हैं कि जोल दरवाजे की तरफ जाता है और उसको मालूम चलता है कि बहुत ज्यादा अमाउंट में, जिसको हम लोग हर्ड बोलते हैं, उस अमाउंट में यहाँ पे INFECTED जो है उनके तरफ आ रहे हैं। यहाँ पे टेस बार बार जोल को बोलती है और प्लीड करती रहती है कि चाहे कुछ भी हो जाए उनकी जो दो और स्मगलर फ्रेंड्स हैं उनके पास वो एली को लेकर जाएगा ही जाएगा और उसको बीच रास्ते में ही कहीं नहीं छोड़ेगा। उन दोनों स्मगलर फ्रेंड्स जो होते हैं उनका नाम होता है बिल और फ्रैंक। अब यहाँ पे जोल इस पूरे सिचुएशन से बहुत ज्यादा परेशान होता है और उसको ये जो आइडिया है बेसिकली उनके पास लेके जाने का वो बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा होता। तब भी उसकी जो फ्रेंड है जो मरने वाली है उसकी आखिरी ख्वाहिश जो होती है उसको पूरा करने के लिए वो ऐसा करने के लिए मान जाता है। हम यहाँ देख पाते हैं कि जोल एली को लेके वहां से ड्रैग करते हुए बाहर जा रहा है और टेस यहाँ पे फ्लेमेबल लिक्विड जो होता है बड़े बड़े ड्रम्स में रखा हुआ उसको फ्लोर पे स्पिल करने लगती है पूरा।
और साथ ही साथ वहाँ पे जैसे ही INFECTED अंदर आने लगते हैं तो सेफ हाउस में ही वो लाइटर की मदद से आग लगा के पूरा उसको उड़ा देती है। और इस प्रोसेस में वो खुद को तो सैक्रिफाइस कर ही देती है, सिर्फ और सिर्फ इसी वजह से कि वो जो INFECTED लोग हैं वो आगे जाके एली को और जोल को परेशान ना करें और सारे के सारे उस ब्लास्ट के थ्रू मारे जाएं। और ये वाला एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आपको इस एपिसोड का रिकैप पसंद आया हो then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.